नमस्कार, आदाब, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ मौजूद है प्रबीर पुरकायस्था, जो हमारे साथ Coronavirus के ऊपर चर्चा करेंगे। तो प्रबीर, ये हम देख रहे हैं कि ये वायरस करीबन सैंतालीस देशों में फैल चुका है, तो क्या अब समय आ गया है इसे एक पेंडेमिक घोषित करने का?
पहली बात तो है कि Coronavirus नहीं, कोविड नाइन्टीन इसका नाम दिया गया है कि Coronavirus सात किस्म के Coronavirus है जो इंसान को असर कर सकता है। इस पर खांसी जुकाम भी एक Coronavirus है। तो कोविड नाइन्टीन की हम बात कर रहे हैं जो कि इस वक्त काफ़ी तेज़ी से कम से कम तीन देश में फैला है, south korea, इटली और ईरान, चीन के अलावा। और इस वक्त जो है दुनिया की जो इन्फेक्शंस हो रहे हैं, डेली इन्फेक्शन जो है, चीन में क्योंकि उसको करीब करीब काबू में लाया गया है, तो चीन की इन्फेक्शंस इस वक्त पहली बार इस हफ्ता देखने को मिल रहा है। कुछ दिनों में चीन में कम हुआ है और दूसरी दुनिया को अगर टोटल करें तो उससे ज़्यादा हो रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, south korea में कल जिस संख्या में लोगों को infection, इन्फेक्शंस डिक्लेयर किया गया है, उससे लगता है दो तीन दिन के अंदर शायद चीन से उनका इन्फेक्शंस बढ़ जाएगा। तीन सौ के ऊपर उनके इन्फेक्शंस कल डिटेक्ट किया गया है और चीन की संख्या इस वक्त जो है करीब चार सौ दस पंद्रह के बीच में है और चीन इस पर काफ़ी स्टेडी मेंटेन कर रहा है पिछले चार पाँच दिन में। तो एक तो ये है कि और तीन सेंटर हमें देखने को मिल रहा है, मिल रहा है दुनिया में जहाँ से ये वायरस फैल रहा है। इसमें मैं गिन नहीं रहा हूँ डायमंड प्रिंसेस, जिसमें करीब सात सौ लोग इस वक्त जो है पाए गए हैं कि कोविड नाइन्टीन से आक्रांत है। उनको अलग-अलग देशों में भेज दिया गया है। वो उनको जो क्वारंटाइन किया गया था जहाज में, उससे अलग कर दिया गया है। अब उसको निकाल के उनको अलग-अलग देशों में भेज दिया गया जहाँ से वो थे। उसमें दो सौ हिंदुस्तानी नाविक भी उसमें शामिल हैं। तो ये सब अगर हम देखें तो इस वक्त लग रहा है कि दुनिया एक तरफ से पेंडेमिक की ओर बढ़ रहा है और अब इस पे काबू पाना शायद मुश्किल है। एक हिसाब से अच्छी खबर तो ये है कि चीन ने रास्ता दिखाया कैसे इसको काबू में लाया जा सकता है। जिस रफ्तार से उन्होंने शहरों को बंद किया था, वुहान को लॉकडाउन किया था, लोगों को कहा कि घर में रहो, जो जो उन्होंने स्टेप्स लिए हैं, जिस तरह से उन्होंने शनाख्त किया कि कौन किसको इन्फेक्ट कर सकता है, किसके साथ किसका कांटेक्ट है, इसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर दूसरे चीज़ों को टूल्स उसने इस्तेमाल किया, जो एल वार्ड जो कि डब्ल्यू एच ओ का एक इस पर विशेषज्ञ है, उन्होंने जो कहा है इसके बारे में कि चीन ने विज्ञान की अस्त्र भी इस्तेमाल किए हैं और जो पुराने हमारे समझ था एपिडेमिक्स के बारे में उसको कैसे सीमित किया जा सकता उसको भी इस्तेमाल किया। उसने कहा है using our earlier knowledge turbocharged with science and technology, ये जो किया है तो ये उदाहरण हमारे सामने है कि इसको कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। पर चीन के साथ एक और चीज़ था जो दूसरे देशों में क्या होगा देखना पड़ेगा। चीन में अपने सरकार के ऊपर लोगों को विश्वास था और इस विश्वास के रहने के वजह से उन्होंने जो सरकार ने कहा उसके साथ मिल के काम किया, जिसको एलवार्ड ने, डब्ल्यू एच ओ के विशेषज्ञ ने कहा है all of government and all of society together. तो ये जो अनोखा एक उदाहरण है, दूसरे देशों में कितना हो पाएगा देखना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह के विश्वास शायद दूसरे देशों में अपने सरकार के प्रति अपने उनके नागरिकों का नहीं है। तो ये देखना पड़ेगा। जिस रफ्तार से south korea, ईरान और इटली में फैल रहा है, इटली से यूरोप के दूसरे देशों में भी फैल रहा है। अगर आप मैप को देखें, देखेंगे इटली से पार्श्ववर्ती जो देश हैं उनके अंदर भी फैल रहा है, ईरान में भी यही स्थिति है। japan और south korea कुछ हद तक अलग है, क्योंकि south korea इस तरह से और दूसरे देशों से टाइड अप नहीं है। चीन से उनका थोड़ा सा हो सकता है, नॉर्थ कोरिया से बहुत कमी है, japan से है, japan में भी अभी कुछ infection देखने को मिल रहा है। तो ये तो एक स्थिति है कि जो आप कह रहे हैं। तो डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि इसको अभी भी हम पैंडेमिक घोषित इसीलिए नहीं कर रहे हैं कि इसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए और तैयारी सब देश को करनी चाहिए कि पैंडेमिक कभी भी हो सकता है, पर अभी भी इसको पैंडेमिक कह के पहले से लोगों को भयभीत कर देने की ज़रूरत नहीं है। वक्त जब आएगा तब की जाएगा, इस वक्त तैयारी की है ताकि अगर होता है तो हम इसको कैसे टैकल करेंगे।
तो चीन की आपने बात करी कि उन्होंने काफ़ी तेज़ी से जो है रिस्पॉन्स दिया इस वायरस का और प्रयास किया कि कैसे इसको फैलने से रोका जाए, पर बाकी देशों में हम जो देख रहे हैं ये फैल रहा है, क्या वहाँ पे क्या प्रयास चल रहा है इस वक्त? क्या वो इसको ऐसे ही रोक पाएंगे जैसे चीन ने करा है?
देखिए, हर देश की अलग-अलग सिचुएशंस हैं। तो पहले देखते हैं south korea में क्या हुआ। south korea में कहा जाता है कि एक सुपर स्प्रेडर इवेंट हुआ कि चर्च में कुछ लोग इकट्ठा थे, उसमें से Coronavirus से, नोवेल Coronavirus कोविड नाइन्टीन से जो कोई इसका बीमारी जिनको थी वहाँ आए थे और इससे उस पूरे समुदाय के अंदर ये फैला।
ये एक चर्च ऐसा है जिसके मेंबर्स करीब दो लाख लोग हैं, उस पर दो लाख दस दस हज़ार लोग हैं, जो काफ़ी सीक्रेटिव है और लगता है कि इनके अंदर बड़े पैमाने में ये फैला है पहले, तो इससे दूसरे जगहों पे भी फैला है ये कहा जा रहा है। और इस पर कोई दो राय नहीं, दो क्लस्टर सिर्फ सिर्फ south korea में है जिससे शुरू हुआ है। पर जब संख्या इस वक्त वहाँ करीब 1200 के लगभग, 1200-1300 के लगभग पहुँच चुका है कल तक, और दिन में एक दिन में साढ़े तीन सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ के बीच में लोग शनाख्त हो रहे हैं कि जो इसकी शिकार हैं, ये चीन के फिगर्स के काफ़ी करीब जाने लगा है। तब लगता है कि south korea इनिशियल स्टेज पे, शुरुआती दौर पे इसको रोक नहीं पाया, और अब जो है इसको कितना कितना तेज़ी से इस पर पकड़ ला पाए ये सवाल है, क्योंकि ये तो एक हिसाब से आम जनता में फैलना शुरू कर गया। तो ये south korea के ऊपर है कि वो कैसे लॉकडाउन करे, जो प्रिकॉशंस चीन ने लिया था कैसे उसको करे। वो आप कह रहे हैं दो लाख दस हज़ार लोगों को इस चर्च के जो मेंबर्स हैं इनको सबको हम टेस्ट करेंगे अब, क्योंकि लगता है उनके अंदर पहले फैलना शुरू किया, पर फैल गया काफ़ी south korea के आम जनता के अंदर, ये भी हकीकत है। south korea का तो ये स्थिति है। इटली में, नॉर्दर्न इटली में वहाँ पर दो जो प्रोविंस है, प्रदेश है, उसमें काफ़ी फैला है। तो ये जो दो प्रदेश है इनमें काफ़ी शहरों को लॉकडाउन कर दिया गया, पर ये इन शहरों के बाहर, इन नॉर्दर्न इटली की इन प्रांतों के बाहर भी ये फैलना शुरू किया है। और इस वक्त इटली में कितना पब्लिक प्लेसेस को लॉकडाउन करेंगे, स्कूल्स को बंद करेंगे, लोगों को कहेंगे घर के अंदर रहें, कितने शहरों को लॉकडाउन करेंगे ये देखना पड़ेगा। चीन ने काफ़ी तेज़ी से जो किया था, पूरा जब पता चला कि इस तरह के एक नया बीमारी आई है, तो करीब दो पहले दो हफ्ता में हो सकता उनमें कुछ अनदेखी थी, क्योंकि संपूर्ण रूप से नया चीज़ था। पर उसके बाद जिस तेज़ी से उन्होंने मूव किया था, उस पर वुहान शहर को ही सिर्फ लॉकडाउन नहीं किया था, हुबई प्रांत को भी इन्होंने लॉकडाउन किया था। इस तेज़ी से क्या इटली करेंगे? वहाँ तो 60 बिलियन लोगों को, 6 करोड़ लोगों को इस तरह से लॉकडाउन क्वारंटाइन में चीन ने डाला था, जिसके वजह से दूसरे प्रांतों में फैला नहीं है। पर ये अगर इटली नहीं करेगा तो इटली के दूसरे शहरों में और दूसरे प्रांतों में फैलने की संभावना है। इससे बड़ी बात है कि यूरोप पे काफ़ी इंटीग्रेशन है, यूरोपियन यूनियन के अंदर कोई पासपोर्ट वीज़ा की बात नहीं है, लोग एक आम आराम से एक दूसरे देशों में जा सकते। तो इटली से फ्रांस और जर्मनी जैसे प्रांतों में भी ये फैलना शुरू हुआ। तो ये देखना पड़ेगा कितने तेज़ी से यूरोपियन यूनियन भी इन चीज़ों पर काबू पा सकता है। इसके लिए ज़रूरत है कि इनके पास टेस्ट टेस्टिंग किट्स होनी चाहिए, ताकि जहाँ जहाँ हुआ है वहाँ पर टेस्ट हो सके बहुत जल्दी से। अगर टेस्ट सैंपल्स भेजे जाते हैं तो उसको फिर बहुत जल्दी शनाख्त करके उनको आइसोलेट करने की ज़रूरत है, फॉलोअप करने की ज़रूरत है।
और क्या प्रिपरेशन उनकी है कि अगर बीमारी फैलता है तो सीरियस केसेस को कैसे डील करेंगे। ये south korea ईरान में दोनों में प्रॉब्लम है। ईरान की प्रॉब्लम कुछ और अलग है क्योंकि उन पर अमेरिका की भारी सैंक्शंस भी है, इसीलिए बहुत सारी चीज़ ईरान के लिए करने में दिक्कत ये है कि उनके पास साधन होगा नहीं होगा, ये सवाल है। कौन साधन पहुंचाएंगे ये भी सवाल है, पर जर्म्स पे कोई सैंक्शन नहीं है, तो वायरस जो है बड़े आराम से एक से दूसरे देश पे जा सकते हैं, उन पर कोई इस तरह के लगाम तो हो नहीं सकता। तो इससे ईरान से, ईरान अगर इस तरह से आक्रांत होता है कि बहुत सारे लोग ईरान में शिकार होते हैं इस वायरस के, तो उसको वेस्ट एशिया में फैलने का संभावना बहुत बढ़ता है। और ईरान जैसे एक शक्तिशाली कम से कम स्टेट है, सरकार है जो सार ईरान की व्यवस्था को चला सकती है, इस तरह का व्यवस्था इस वक्त सीरिया, iraq, इन देशों में नहीं है, क्योंकि ये इसको अमेरिका की जो जंग यहाँ पर चला है, रेजिम चेंज ऑपरेशन जो हुआ है, सद्दाम हुसैन को निकाल के जो उन्होंने किया था, और इसके लिए आज भी वहाँ अराजकता है। इस तरह के सिचुएशन सीरिया में भी उन्होंने पैदा किया है। इसीलिए वेस्ट एशिया में अगर फैलता है तो स्टेट्स की इस तरह की क्षमता इस पे काबू पाने के लिए कम है। और दूसरी बात जानते ही हैं, सऊदी अरेबिया हो तो मध्य युग में है, बहुत सारी चीज़ों पे सिर्फ बमबारी के अलावा उनके पास कोई मॉडर्न समझ तो है ही नहीं। तो इस तरह के जो मोनार्कीज वहाँ पर है, उनकी क्या काबिलियत है इसको सामना करने के लिए, ये भी देखना पड़ेगा। और अगर वहाँ फैलता है तो हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश उससे बचेगा नहीं, क्योंकि हमारा हिंदुस्तान की 9 मिलियन लोग वहाँ से आते जाते रहते हैं, क्योंकि वहाँ रहते हैं, काम करते हैं। तो ये भी हिंदुस्तान साउथ एशिया में फैलने का पूरा संभावना होगा अगर वेस्ट एशिया आक्रांत होता है इस तरह से। तो निगाह हमारी इस वक्त ईरान पे टिकी हुई है, कितने काबिलियत से उसको सामना कर सकते हैं। उनकी डेप्यूटी हेल्थ मिनिस्टर जो उसकी अगुवाई कर रहे थे इस चीज़ का, वो भी खुद इस पे शिकार हुए हैं। तो इसीलिए हमें ईरान के ऊपर भी नज़र रखना पड़ेगा, क्योंकि वेस्ट एशिया में अगर फैलता तो हमारे साउथ एशिया में इसका असर ज़रूर पड़ेगा।
और चीन का जैसे क्रिटिसिज्म हुआ था लॉकडाउन्स करने के लिए पहले, तो अब हम देख रहे हैं ऐसा ही रिस्पॉन्स इटली कर रहा है।
इटली का ऐसा रिस्पॉन्स रहा, और अगर पूरी तरह से ऐसा रिस्पॉन्स नहीं होगा तो इस पर रोक लगाना मुश्किल हो जाएगा, वो भी लग रहा है। तो चीन के ऊपर जो क्रिटिसिज्म आपने कहा, बहुत हद तक ये तो मैं कहूँगा कि एक राजनीतिक पहलू थी कि चीन को क्रिटिसाइज़ करना ही था। पहले उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था कि सख्ती से इस पर पेश नहीं आया, नज़रअंदाजी की।
कंप्लीट नया वायरस है जिसको किसी ने देखा नहीं था, कहाँ से आया था, कैसे आया था, अभी तक साफ नहीं है। लगता बैड वायरस का ही मॉडिफिकेशन है, तो एक पैंगोलिन, एक अलग जानवर जो एंटीटर्स कहते, उसके ज़रिए शायद इंसान में आया होगा। पर नया वायरस को इतना जल्दी शनाख्त उन्होंने किया, आइडेंटिफाई किया, उसके साथ उसका जेनोटाइप जो जेनो जेनोम सीक्वेंस किया, लोगों को डेटाबेस पे रखा, ये सब जो काम उन्होंने किया इस तेज़ी से सिर्फ नहीं किया, उसके साथ साथ जो कदम उन्होंने उठाए उसके वजह से दुनिया को वक्त मिल गया कि चीन से इतना तेज़ी से दूसरे मुल्कों में नहीं आया। तो ये एक उनको दाद देनी पड़ेगी कि उनकी सख्ती से जो पेश आए थे उसकी वजह से ये तुरंत नहीं फैला। तुरंत न फैलने का मतलब है कि हमारे पास इस वक्त टेस्ट किट्स है, हमारे पास शनाख्त करने की उसकी अब ये है सामग्री है, कैसे उसको करें। तो हमारे पास समझ है कि अगर सीरियस केस होंगे तो उनको कैसे ट्रीट करें। कुछ दवाइयाँ अभी निकली है जिससे लग रहा है कि इसको देने से शायद उस पर थोड़ी सी काबू पाया जा सकता है। जैसे एक एबोला से ट्रीटमेंट से के लिए एक दवाई बनाई गई थी, एबोला में कार्य वो सफल नहीं हुआ, पर लगता है कि इस पर सफल हो सकता है। तो एंटी एड्स ड्रग्स कुछ है, वो भी लो डोज में देने से शायद फ़ायदा हो रहा है। तो ये सब चीज़ें हमको अब बहुत आसानी से मालूम पड़ रहा है क्या करना है क्या नहीं करना है, दोनों ज़रूरी है। और ये चीन ने हमको इस ज्ञान कम से कम हमको दिया, इसीलिए डब्ल्यू एच ओ की टीम जो गई थी चीन के साथ मिल के पूरा दौरा किया, उन्होंने कहा चीन से बहुत सारे चीज़ सीखने को मिल, मिल रहा है हमें, और जिन्होंने जिस तेज़ी से उन्होंने जो शुरू किया था उसको लगातार उसको फाइन ट्यून किया, बदला, ये सब चीज़ें अब अब हमें मिल रहा है, गाइडेंस मिल रहा है कहाँ क्या चीज़ें करनी है। तो ये चीज़ें ज्ञान और वक्त, वक्त ज़रूरी क्यों है? क्योंकि वक्त हमारे पास अगर होगा, पहली बात तो हम तैयारी हम अपने कर पाएंगे। दूसरी बात कि इन्फ्लुएंजा सीज़न नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में एक हिसाब से अंत की दिशा में जा रही है, क्योंकि वो आप जानते ही हैं विंटर सीज़न में होता है, विंटर एक दो डेढ़ महीने में ख़त्म हो जाएगा। तो फ्लू सीज़न में बहुत सारे लाखों के तादाद पे लोग बीमार होते हैं और वो हॉस्पिटलाइज भी होते हैं। जैसे हमारे उम्र के जो लोग होते हैं जिनमें कुछ कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यून सिस्टम होता है, लंग होता है, हार्ट की बीमारी होती है, ऐसे लोग जल्दी शिकार होते हैं और उनके रेस्पिरेटरी सिस्टम्स काफ़ी कमज़ोर होते हैं, तो pneumonia जैसे बीमारी उनको बहुत जल्दी पकड़ लेता है। तो अस्पताल जो है स्ट्रेस्ड रहते हैं इन्फ्लुएंजा के वजह से।
क्योंकि इन्फ्लुएंजा ख़त्म होने के बाद अगर epicdemic होती है तो राहत मिल जाएगी अस्पताल के सिस्टम को, उनके पास बेड्स होंगे, डॉक्टर्स होंगे, हेल्थ प्रोफेशनल्स होंगे जो शायद इस इन तरह के epicdemic को सामना करने के लिए वो रहेंगे। नहीं तो अगर फुल कैपेसिटी में रन करते इन्फ्लुएंजा की वजह से तो शायद उनके पास कोई कैपेसिटी ही नहीं रहती इसको बढ़ाने का। और बहुत कम देश है दस दिन में अस्पताल बना दे, जो वुहान में चीन ने किया था। तो ये सब टेम्पररी हॉस्पिटल बनाना, पूरा अस्पताल ही दस दिन में बना देना, ये सब जो किया था दूसरे देश में तो हो नहीं सकता। तो इन्होंने जो ये अगर जो हमको वक्त दिया है दुनिया को, मेरे ख्याल से बहुत अहमियत रखती है। ख़ास तौर से अगर फ्लू सीज़न ख़त्म होता है तब इसको टैकल करना इसके लिए आसानी होगी। पर ये ख़तरनाक बीमारी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसको इन्फेक्शस infection रेट्स काफ़ी हाई दिख रहा है। एक इंसान दो से तीन लोगों को असर उस पर डाल सकता है और इसका फैटेलिटी रेट भी इस वक्त जो लगता है करीब दो और तीन के बीच में है, टू टू थ्री परसेंट के बीच में है। अभी चीन की फिगर्स है टू पॉइंट थ्री परसेंट है। तो ये भी आपका काफ़ी एक बड़ा आ, मा, ये मार्कर है, स्टैटिस्टिक है, जिससे लगता है कि काफ़ी इस पे लोगों का आ, मौत भी हो सकती है अगर बड़े पैमाने पे दुनिया में फैलती है।
शुक्रिया प्रबीर आज हमसे बात करने के लिए। आज के लिए इतना ही, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।